Hina Khan ने अपने अपकमिंग project को लेकर एक बहुत बड़े ट्विस्ट का खुलासा किया है। तो आखिरकार किस ट्विस्ट का खुलासा किया है Hina Khan ने, बताऊंगी आपको इस वीडियो में। तो जल्दी से देखिए मेरा वीडियो, साथ ही साथ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल ना भूले। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दें कि Hina Khan, जब जैसे भी आप Hina Khan को अब तक आपने देखा होगा, चाहे वो उनका पॉजिटिव किरदार हो यानी कि अक्षरा के किरदार में, एक संस्कारी बहू के किरदार में, चाहे उनका नेगेटिव किरदार हो यानी कि कोमोलिका के किरदार में, दोनों ही बिल्कुल सुपर्ब था। एक्चुअली उन्होंने अपनी जो एक्टिंग की जो स्किल्स हैं उनकी वजह से उन्होंने सभी दर्शकों के दिलों में वो जगह बना ली है। तो वो नेगेटिव हो या फिर पॉजिटिव हो, Hina Khan हमेशा से अपनी सुपर्ब एक्टिंग के दम पर सभी दर्शकों के दिलों में जगह बना चुकी हैं। अब इस तरीके से Hina Khan की अगर बात करें तो हाल में ही उन्होंने अपना 12 साल कंप्लीट कर लिया है टीवी इंडस्ट्री में, जिसके बाद उन्होंने बहुत ग्रैंड पार्टी भी की थी अपने बॉयफ्रेंड के साथ, रॉकी के साथ। इसी के साथ अब आपको बता दूं कि Hina Khan ने जाहिर किया है कि उन्होंने अपनी अपनी जो अपकमिंग जो नए प्रोजेक्ट्स हैं वो क्या कुछ नया करना चाहती हैं। वो हमेशा से नए चैलेंजेस को एक्सेप्ट करना चाहती हैं और हमेशा से नए चैलेंजेस को एक्सेप्ट करने के लिए हमेशा रेडी रहती हैं। आपको तो याद ही होगा Hina Khan खतरों के खिलाड़ी में भी रही हैं, चाहे वो BIG बॉस में भी आई हैं, तो जिस भी सिचुएशंस में होती है Hina Khan डट कर सामना करती हैं। और इस बार भी Hina Khan ने कुछ ऐसे ही खुलासे किए हैं कि वो यूपी के टोन में, यूपी वाले टोन में बिल्कुल बोलना चाहती हैं और यूपी वाले साइड का एक प्रॉपर टीवी सीरियल करना चाहती हैं। तो यूपी बेस्ड टोन में बातें करने के साथ साथ वो यूपी बेस्ड टीवी सीरियल में भी दिखना चाहती हैं। तो वो उन्होंने अपनी इच्छा जाहिर की है, यानी कि इच्छा जाहिर करने का साफ मतलब है कि उनके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स जो हैं वो जरूर यूपी बिहार टच में आने वाले हैं। तो गाइज हो जाइए तैयार, क्योंकि Hina Khan आने वाली है और करने वाली है धमाल यूपी बिहार स्टाइल में। वेल गाइस, कितने एक्साइटेड हैं आप, कमेंट करके जल्दी से बताइए हमारे कमेंट सेक्शन में। Hina Khan आपको कितनी है पसंद ये भी बताइएगा जरूर, और साफ तौर पर ये बता दीजिएगा जरूर कि आप कितने एक्साइटेड हैं यूपी बिहार टच में Hina Khan को देखने के लिए। कमेंट कीजिए जल्दी से हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।